ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी आज की रेसिपी, यानी मिनी पेटीज भी कह सकते हैं और पॉकेट भी कह सकते हैं, potato pocket. तो देखिए कितना यम्मी, कितनी क्रिस्पी, एक एक लेयर एकदम से निकल कर आई है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनी है इतनी टेस्टी, इतनी यम्मी, बहुत जल्दी से। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra में। गाइस ये हमने दो मीडियम साइज़ के आलू कट करके ले लिए हैं, चॉप कर लिए हैं छोटे छोटे बारीक, क्योंकि हम जिस तरह से आलू पेटीज बनाएंगे ना, कम से कम तीन से चार दिन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और नरम नहीं पड़ेंगे, एकदम क्रिस्पी रहेंगे। तो चलिए देखते हैं, अपना बनाना सीखते हैं। तो ये देखिए गाइस, बनाते हैं अपने आलू पेटीज। तो इस आलू का स्टफिंग बनाने से पहले हम बनाएंगे डो। तो ये देखिए एक कटोरी हमने ले लिया है मैदा, जिसका हम लगाएंगे पहले डो अच्छे से। आप यही प्रोसेस गेहूं के आटे में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए एक एक स्पून के करीब हमने घी ले लिया है, क्योंकि घी आगे भी हम यूज़ करेंगे, इसी वजह से हमने थोड़ा सा लिया हुआ है, एक स्पून के करीब। इसको अच्छे से मिलाएंगे, मिक्स करेंगे। देखिए अगर आप सर्दियों में बनाते हैं तो घी को मेल्ट करके ले लें, गर्मियों में बनाते हैं तो आप ऐसे ही ले सकते हैं। ये देखिए टेस्ट के अनुसार नमक लगाएंगे, टेस्ट के अनुसार नमक डाल करके अब देखिए नॉर्मल पानी ले लेंगे और इससे हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका सख्त डो लगाएंगे। सख्त डो लगाएंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, क्योंकि एकदम से पानी डाल देंगे ना तो गीला हो सकता है हमारा डो। तो देखिए एकदम डो सख्त लग चुका है। और ये देखिए हमने एक फुल कटोरी लिया था पानी, तो इसमें से पाँच से छः स्पून हमारा लगा हुआ है पानी, बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगा है। तो इसको हम एकदम से रख देंगे सेट करके। अब देखिए इसमें थोड़ा सा हम हाथ में ले लेंगे घी, जिसको कि हम अपने डो के ऊपर से लगा करके रख देंगे। बिल्कुल थोड़ा सा लेंगे, ये देख सकते हैं, इस तरह से हम लगा देंगे, जिससे कि इसके दो कारण होंगे, एक तो हमारा आटा ड्राई नहीं होगा और दूसरा ऊपर जो पपड़ी टाइप में पड़ जाती है वो भी नहीं होगी। तो ये अच्छा सॉफ्ट आटा बन कर के तैयार हो जाएगा। तो इसको सेट करने के लिए हम रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो ये देखिए इस तरह से रख देंगे, जब तक हमारी स्टफिंग बन के तैयार होगी तब तक हमारा आटा रेस्ट कर लेगा। तो चलिए अब स्टफिंग बनाते हैं। तो ये देखिए दो स्पून के करीब हमने ऑयल डाल दिया है, तो आप जो भी ऑयल खाते हो बस वही ऐड कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो स्पून के करीब हमने ले लिया है। तो अब इसमें हम जीरा डालेंगे और इसे हम तड़कने देंगे। देखिए भुन चुका है। अब इसमें हम आलू ऐड करेंगे और आलू ऐड करने के बाद में इसको हम मिक्स कर लेंगे। और अब हम कुछ अपने ड्राई मसाले भी ऐड करेंगे, क्योंकि पहले अगर हम ड्राई मसाले ऐड कर देते तो हमारे मसाले जल जाते इस वजह से। तो ये देखिए लाल मिर्च पाउडर ऐड किया हुआ है, धनिया पाउडर, और ये रहा हमारा चिली फ्लेक्स। देखिए आप मसाले इसमें अपने हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं, स्वाद के अनुसार नमक। देखिए पानी बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे, इसलिए इसको हम धीमी फ्लेम पर ही पकाएंगे। तो ये देखिए मिक्स करते हुए हम पका देंगे। देखिए इसमें हमने चाट मसाला वगैरह नहीं ऐड किया है, वो हम आगे ऐड करेंगे। तो इस तरह से मिक्स करते हुए हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुक कर लेंगे। इसे ढक करके ऐसे पकाएंगे, इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है हमको। ये देखिए बीच बीच में ऐसे हम चला देंगे जिससे कि तली में चिपके नहीं आलू और अच्छे से कुक हो जाए। ये देख सकते हैं। तो इस तरह से हम तोड़ कर देख लेंगे, अगर हमारा आलू अच्छे से कुक हो गया है तो इस तरह से टूट जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। तो अब हम ले लेंगे एक पोटैटो मैशर, उससे हम इसे मैश कर लेंगे, जिससे कि थोड़ी सी भी अगर हमारे आलू में मॉइस्ट होगा आलू तो वो सारा सूख जाएगा, अच्छे से फ्राई हो जाएगा। अब इसमें हमने डाल दिया चाट मसाला और गरम मसाला और इसको हम कर देंगे मिक्स। ये देखिए इस तरह से। और अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ऑर्गेनो। देखिए अगर आपके पास अगर जैसे ऑर्गेनो नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है कि हमें ऑर्गेनो ही डालनी है, ऑर्गेनो नहीं है तो आप इसमें डाल दें कश्मीरी मेथी जो होती है, कस्तूरी मेथी, सॉरी कस्तूरी मेथी, और या फिर धनिया डाल दें आप हरी। मगर जो भी चीज़ें डालें एकदम ड्राई होनी चाहिए। अगर थोड़ा सा भी मॉइस्ट हो गया हमारा आलू तो जो हमारी पेस्ट्रीज़ हैं वो नरम पड़ जाएंगी। अगर आप हरी धनिया डालना चाहते हैं तो उसको धुल के ड्राई कर लीजिए अच्छे से, फिर आप ऐड करिए। इसीलिए हमने धनिया नहीं ऐड करी है। तो आप कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का टेस्ट अलग-अलग होगा, कोई बहुत डिफरेंट नहीं होगा। बस कस्तूरी मेथी डालने से कस्तूरी मेथी की महक आएगी, तो इसीलिए। तो अब इसे हम प्लेट पर निकाल कर रख लेंगे ताकि ये हमारा ठंडा हो जाए। और देखिए सेम कढ़ाई ले ली है, उसमें हमने डाल दिया फ्राई करने के लिए ऑयल। तो इसे हम धीमी गैस पर रख देंगे, धीमी फ्लेम पर, जिससे कि ये धीमे धीमे गर्म होगा। और ये हमने ले लिया एक स्पून के करीब मैदा। इससे हम एक स्लरी तैयार करेंगे जो कि हमें इसे चिपकाने में, अपनी आलू पेटीज़ को चिपकाने में मदद मिलेगी। तो इस तरह से हम घोल बना लेंगे। तो करीब करीब दो से तीन स्पून पानी लग जाएगा और अच्छे से स्लरी बनकर तैयार हो जाएगी। ये एक तरह से हमारे फेविकोल का काम करेगा।
इस तरह से देखिए, इस तरह से हम अच्छे से बना लेंगे। और ये हमारी बन करके रेडी हो चुकी है स्लरी तो इसको रखेंगे हम एक तरफ साइड में और देख लेंगे आगे का काम कि आगे हमें क्या करना है। देखिए आप रुकिएगा नहीं, लेकिन देखिएगा कितना अच्छे से कितना यम्मी बनकर तैयार होता है। तो देखिए आटा भी हमारा सेट हो चुका है। तो इसको हम एक बार मसल लेंगे, स्मूथ कर लेंगे, जिससे कि ये अच्छा हो जाएगा। तो इसकी अब हम लोइयाँ तोड़ लेंगे, ठीक है। जिस हिसाब से आपकी चौकी हो या जिस हिसाब जिस प्लेटफॉर्म पर आप बेलना चाहते हैं उस हिसाब से आप लोइयाँ तोड़ लें। तो ये देखिए हमने इस तरह से तीन से चार लोइयाँ तोड़ ली हैं। तो चलिए अब इसको हम बनाते हैं। तो ये देखिए सूखा आटा हमने थोड़ा सा रख लिया है, मैदा। इसको हम ऐसे स्मूथली गोल बॉल बनाते बनाते ही सूखा आटा लगा करके इसे हम बेल लेंगे। तो ये देख सकते हैं इस तरह से बेलन से, रोलर से, बेलन से या रोलर से बेल लेंगे अच्छे से। ये देखिए इतनी बड़ी सी बेल ली है, इतनी थिकनेस की। तो अब इसे क्या करना है हमको, हम रख देंगे इसको एक प्लेट या थाली पर रख देंगे दूसरे बर्तन पर इस तरह से, और बाकी की जो लोइयां हैं वो भी हम बेल लेंगे। तो ये देखिए बाकी की लोइयां भी उसी तरह से हमने बेल ली हैं, देख सकते हैं। इसी तरह से रोलर से रोल करते हुए बेलेंगे। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी लगती है। और एक बात गाइस, ये आप बच्चों के लिए भी बना बना सकते हैं बहुत आसानी से। बस स्टफिंग वगैरह है, शाम को ही बना करके रख दीजिए आप फ्रिज में, और सुबह बस डो लगाइए और ये बना करके तैयार कर दीजिए। बच्चे बहुत प्रेम से खाएंगे। तो देखिए एक हमने दो हटा दी हैं अपनी पूड़ियाँ और एक इस पर पूड़ी ले ली है, जिस पर देखिए हमें क्या करना है। तो इस तरह से हम ले लेंगे घी, और देखिए घी वगैरह में ये चीज़ें बहुत अच्छी बनती हैं, क्रिस्पी ज़्यादा रहती हैं इस वजह से। तो आप ऑयल से भी बना सकते हैं, मगर वो स्वाद, वो क्रिस्पनेस नहीं आएगी जो घी से आएगी। आप इसकी जगह पर वनस्पति घी भी ले सकते हैं। तो इस तरह से हमने लगा लिया है। अब इसी दूसरी लोई भी इस पर डाल देंगे और उस पर भी घी लगा देंगे। बस वही प्रोसेस है जो पहले किया था इस तरह से। और इस पर भी हम दूसरी जो रोटी बेल करके रखी है उसको चिपका देंगे अच्छे से इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, इसको बेलन से इसको रोल कर लेंगे, जिससे कि ये आपस में सारी की सारी रोटियां चिपक जाएंगी। तो इस तरह से देखिए, इससे थोड़ा सा हमारा पतली भी हो जाएंगी रोटियां और चिपक भी जाएंगी अच्छे से। अब इसे हमें क्या करना है, चौकोर इसका पार्ट बना लेना है। तो ये देखिए जो साइड में कट करेंगे उसको अलग अलग हटा के रख देंगे और उसको हम फिर से यूज़ कर लेंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखिए इस तरह से हम कट करके निकाल लेंगे।
और ये देखिए जितनी बड़ी आपको पॉकेट बनानी है या पेटीज बनानी है उस हिसाब से हमने कट कर लिया है, ये देख सकते हैं। और इसको अब हम बीच से कट कर देंगे इस तरह से। ये देखिए कट कर दिया है, तो इसकी भी हमें पेटीज बन जाएंगी। और इस पर अब हम आलू अपना रखते हुए थोड़ा सा एक स्पून के करीब आलू रख देंगे। और जो कि बहुत यम्मी गाइस, ये तो आप इसके आगे ना समोसे भी फेल हो जाएंगे, आप समोसे भी खाना पसंद नहीं करेंगे, इतनी टेस्टी लगती है ये। इस तरह से एक सार करते हुए सारी तरफ रख लेंगे। और जो हमने स्लरी बना करके रखी है उससे हमें चिपकाना है, तो ये चारों तरफ हम लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से इस साइड में लगाना है और इस साइड में हाफ में लगाना है और इधर हाफ में लगा देना है। और फिर हमें क्या करना है आप देखते रहिएगा। ये देखिए इस तरह से उठा करके इस तरह से हमें चिपका देना है। तो ये देखिए हमारी पॉकेट बनकर तैयार हो गई है, एकदम से यम्मी और टेस्टी। ये देखिए इस तरह से हम चिपका रहे हैं, मगर देखिएगा लास्ट में इसको फ्राई करते समय कि इतनी इसकी भी इतनी अच्छे से यम्मी सी लेयर बनकर तैयार निकलेंगी ना कि आप देखते रह जाएंगे। तो ये देखिए ये बन चुकी हैं। इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। जो ये बचा हुआ है बैटर बस उसको भी हम बना लेंगे। तो चलिए उसी तरह से इसे भी बनाते हैं। और चलिए देखते हैं ऑयल जो हमने रखा था वो भी हमारा हॉट गर्म हो चुका है। बस ऑयल को धीरे इतना याद रखना है कि ऑयल को हाई फ्लेम पर गर्म नहीं करना है, उसको स्लो फ्लेम पर धीमे धीमे पाँच मिनट के लिए हीट करना है, यानी गर्म करना है। गर्म हो चुका है अच्छे से। तो ये देखिए हमने डाल दी अपनी पेटीज़। तो एक बार कढ़ाई में जितनी पेटीज़ आ जाएं बस उतने ही साधारण हमें डालनी है, जिससे कि ये टूटे या फटे नहीं। तो देखिए इस तरह से हल्के हल्के से चला देना है। एक मिनट के लिए हमारा जब हो जाता है तब हम इसे हल्के हल्के हाथों से ऐसे पलट देंगे। और ये देख सकते हैं गाइस आप, इसकी लेयर्स जो हैं खुलना स्टार्ट हो चुकी हैं, बहुत यम्मी लग रही हैं देखने में। और अभी देखिए ये लगभग लगभग दस मिनट हो चुका है इन्हें सिकते हुए। तो देख सकते हैं गाइस आप कितना अच्छे से कितना यम्मी कलर आया है, देख कर ही मुंह में पानी आ रहा है। और इसकी लेयर देखिए कि सारी की सारी लेयर निकल करके आ गई हैं। तो इस तरह से आप घर में बनाइए और यम्मी यम्मी सर्व करिए। देखिए बन गई हैं, तो चलिए सर्व करते हैं। तो ये देखिए गाइस हमने अपनी सर्व कर दी है। और हर एक पेटीज़ की देखिए लेयर आप देख सकते हैं। और ये टमाटर की चटनी वही हमने बनाई थी जो हमने आपको पिछली वीडियो में दी हुई है, इसका हम लिंक दे देंगे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ये देखिए लेयर कितनी यम्मी, कितनी टेस्टी है और क्रिस्पी तो बहुत है। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.